बिहार में जातिगत जनगणना के आंकड़े सार्वजनिक होने के बाद में जेडीयू नेता KC Tyagi ने केंद्र सरकार को बड़ी चुनौती दे दी है। पूरे देश में जाति जनगणना की मांग करते हुए जेडीयू नेता KC Tyagi ने bjp पर निशाना साधा है और जातिगत जनगणना को लेकर के सियासत कहीं ना कहीं तेज होती हुई नजर आ रही है।
ये वरिष्ठ नेता मुख्य प्रवक्ता इस वक्त हमारे साथ हैं KC Tyagi. KC Tyagi जी, जातीय जनगणना और इसको लेकर जो आंकड़े आए हैं बिहार के, उसके बाद कहीं ना कहीं जातीय गोलबंदी को लेकर एक नई राजनीतिक बहस छिड़ी हुई है।
नहीं, जातीय गोलबंदी सही शब्द नहीं है। ये सामाजिक परिवर्तन और सामाजिक न्याय की और समानता की लड़ाई है। ये हमारे संविधान में भी है लिखा हुआ, जिस पर सभी दलों के प्रमुख नेता अपनी राय रख चुके हैं। और ये मांग कोई एक पार्टी की नहीं थी। बिहार में जब हम nda में थे तब भी सर्वसम्मति से प्रस्ताव पास हुआ। उसके बाद ऑल पार्टी डेलीगेशन जाकर के मिलता है प्रधानमंत्री से। राष्ट्रीय स्तर पर प्रधानमंत्री अपनी असमर्थता जाहिर करते हैं तो नीतीश कुमार जी तभी मन बनाते हैं कि हम बिहार में कराएँगे। ये उसी का नतीजा है।
ये इसका क्या बड़ा मैसेज देना चाहती है आपकी पार्टी, वहाँ जो गठबंधन है, सरकार है, क्या इसका बड़ा मैसेज, दूरगामी मैसेज क्या है?
सिर्फ इसका एक मैसेज है, ये अमृतकाल है। आज़ादी के 75 साल हो चुके हैं। महात्मा गांधी राष्ट्रपिता का मानना था कि आज़ादी का असर, इसका प्रभाव आखिरी आदमी तक पहुँचा है कि नहीं पहुँचा है, उसके चेहरे को देखो। हम ये मानते हैं, समाज स्वीकार करता और आंकड़े बताते हैं <clears throat> कि समाज में अभी भी आर्थिक, सामाजिक, शैक्षणिक असमानता बनी हुई है। लिहाजा जो इस विकास की दौड़ में पीछे रह गए समूह हैं, उनका आइडेंटिफिकेशन होना चाहिए और सामाजिक न्याय की प्रक्रिया को तेज करने के लिए और समानता का समाज बनाने के लिए उन पीछे रह गए वर्गों को साथ में लाने के लिए अलग योजनाएँ बनाई जानी चाहिए।
लेकिन pmmodi तो कह रहे हैं कि जाति का ये जो जिस तरीके से आंकड़े लाए गए हैं और जिस तरीके से जाति गणना, ये कहीं ना कहीं देश को जाति के आधार पर बंटवारे की कोशिश है।
जब प्रधानमंत्री कहते हैं कि मैं पिछड़ी जाति से हूँ तो उनको हिंदुस्तानी कहते हुए क्यों अफसोस हो, नहीं होता है? उन्हें कहना चाहिए मैं हिंदुस्तानी हूँ। वो जब अपने आप को पिछड़ा साबित करते हैं तो क्या देश के कल्याण के लिए करते हैं कि वोट लेने के लिए करते हैं?
जाहिर सी बात है, यही सवाल है और इसने एक नई बहस छिड़ी है क्योंकि एक बड़ा फैसला हुआ है और उसके बाद ये आंकड़े सार्वजनिक हुए हैं और इसी के साथ इसको लेकर नए नए बयान भी देखने को मिल रहे हैं। और जेडीयू के प्रधान जो नेता हैं इस वक्त KC Tyagi इस पर बयान दे रहे थे और बता रहे थे कि किस तरीके से यहाँ जो अन्य जातियाँ जो पिछड़ गई हैं विकास के पैमाने पर, उनको इससे लाभ मिलेगा और उनकी पहचान सुनिश्चित होगी। कैमरामैन विदर्भ के साथ प्रदीप कुमार, टोटल news delhi.